Hello my dear friends, welcome to my channel Fuzzy and Jazzy Kitty. तो फ्रेंड्स, ये होने वाला है Diwali special kitty party game. Diwali में खास होता है दिया, जुआ और पैसे। इन सब के कॉम्बिनेशन से आज हम खेलेंगे एक नया kitty party game. फ्रेंड्स, ये गेम कोई टाइम लिमिट गेम नहीं होगा, मेंबर्स बस अपना गेम कंप्लीट करेंगे। और इस गेम के लिए फ्रेंड्स हमें चाहिए कार्ड्स, coins एंड दिए। तो टोटल हमें थर्टीन कार्ड्स चाहिए फ्रेंड्स, एक ही कलर के ये सारे थर्टीन कार्ड्स हम ये कार्ड के डेक से निकाल लेंगे फ्रेंड्स। और रुपीज़ में फ्रेंड्स हमें चाहिए सेवन पीस लिया है टेन रुपीज़ का कॉइन मैंने, और सिक्स पीस लिया है फ्रेंड्स फाइव रुपीज़ का कॉइन। तो ये थर्टीन कॉइन हो गए। और इसी तरह से फ्रेंड्स ये दिया भी जो है हमें थर्टीन पीस चाहिएगा। चलिए फ्रेंड्स सेटअप रेडी करके आपको बताती हूँ गेम। ये रहे हमारे थर्टीन coins फ्रेंड्स, हर एक दिए में एक एक कॉइन डालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ एक दिया मैंने सेंटर पे भी रखा है। फ्रेंड्स इस गेम को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि गेम में एक ट्विस्ट भी होने वाला है। तो सारे coins डालने के बाद ये थर्टीन कार्ड्स जो हमने अलग रखे थे एक ही कलर के फ्रेंड्स, ये सारे थर्टीन कार्ड्स को लेकर मेंबर को अच्छे से शफल कर लेना है और हर एक दिए के नीचे एक एक कार्ड उनको रख देना है। तो फ्रेंड्स अब हम करेंगे स्कोरिंग। तो स्कोरिंग ऐसे होगी friends, one two six cards में अगर इक्का से लेके सिक्स तक के अगर कार्ड खुलते हैं और उसमें कॉइन अगर फाइव रुपीज़ का है फ्रेंड्स तो वो हमारा काउंटेबल होगा। अगर टेन का होता है तो काउंट नहीं होगा। और एट से लेके फ्रेंड्स के तक यानी कि थर्टीन तक जो कार्ड्स हम ओपन करते हैं उसमें अगर टेन रुपीज़ का कॉइन है तो वो हमारा काउंटेबल होगा। अगर उसमें फाइव का कॉइन होता है तो वो काउंटेबल नहीं होगा। अब बात आती है फ्रेंड्स सेवन नंबर कार्ड्स की। तो सेवन नंबर कार्ड पे जो भी कॉइन होगा हमारा वो हमारा हर हालत में काउंटेबल होगा। और ट्विस्ट की जो बात है फ्रेंड्स, पहले हम कार्ड्स ओपन करते हैं फिर आपको बताऊंगी। पहले सारे कार्ड्स को सीधे कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सेंटर का एक कार्ड छोड़ के और बाकी सारे कार्ड्स को ओपन कर लिया है। सेंटर का आपको बाद में बताऊंगी फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ से देखना शुरू करते हैं। मैंने बोला था एट से लेके अगर के तक हमारा थर्टीन तक अगर कार्ड्स जो रहता है उसमें अगर टेन के coins होते हैं तो वो काउंटेबल होगा। तो यहाँ एट है, ये हमारा काउंटेबल होगा, ये है, ये भी काउंटेबल होगा। और वन टू सिक्स के अगर कार्ड में फाइव के कॉइन होते हैं तो वो हमारा काउंटेबल होगा, ये भी काउंटेबल होगा, फोर ये भी काउंटेबल होगा, में टेन का कॉइन है फ्रेंड्स, यहाँ फाइव का होता तो काउंटेबल होगा, तो ये हमारा काउंट नहीं किया जाएगा, इसे हम निकाल देते हैं। ये काउंट होगा, ये भी काउंट होगा फ्रेंड्स, जे टेन का है ये भी काउंट होगा। तो फ्रेंड्स ये सेवन के कार्ड्स में मैंने बोला था कि फाइव का कॉइन है चाहे टेन का कॉइन है, ये हमारा काउंट होगा, तो ये काउंट होगा ही। ये टेन का है लेकिन कॉइन फाइव का है तो ये काउंट नहीं होगा, यहाँ पे टेन का कॉइन होना चाहिए था। इसी तरह से नाइन ये है, टेन का कॉइन है, काउंट होगा। ये हमारा थ्री है फ्रेंड्स, इसमें फाइव का कॉइन होना चाहिए था लेकिन ये टेन का कॉइन है, ये काउंट नहीं होगा। तो ये इतने सारे कॉइन्स इस मेंबर के काउंट होंगे। तो फ्रेंड्स अब बारी आती है सेंटर वाले दिए के। तो फ्रेंड्स अगर ये इसका कार्ड्स एक का है, वन टू सिक्स नंबर में आता है और उसने फाइव रुपीज़ का कॉइन रखा है तो ये काउंटेबल होगा फ्रेंड्स। लेकिन ये अगर काउंटेबल निकलता है आपका तो फ्रेंड्स ये डबल का हो जाएगा। जैसे कि ये वन कार्ड निकला है, ए निकला है और इसमें फाइव रुपीज़ का कॉइन होना चाहिए जो फाइव रुपीज़ का ही है, तो इसके पॉइंट्स डबल हो जाएंगे, यानी ये टेन हो जाएंगे। अगर फ्रेंड्स इसमें कार्ड हमारा एट से लेके थर्टीन तक रहता तो ये जो है हमारा टेन होता अगर कॉइन इसमें, तो टेन के ट्वेंटी हो, हो जाते हैं। और फ्रेंड्स अगर ऐसा होता कि यहाँ सेवन नंबर का कार्ड होता तो सेवन नंबर का कार्ड में तो फिर हमें देखना ही नहीं होता कि फाइव का कॉइन है या टेन का, जो भी कॉइन होता वो हमारा डबल हो जाता। अगर इसमें कोई भी कार्ड ऐसा मैचिंग का नहीं निकलता फ्रेंड्स, जैसे फाइव का कॉइन है और कार्ड हमारे एट टू थर्टीन के बीच में निकलते तो इसके कोई पॉइंट्स काउंट नहीं होते। ये पॉइंट्स तभी डबल काउंट होंगे जब ये हमारा करेक्ट निकलेगा। तो चलिए अब हम कॉइन्स की काउंटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। एक्चुअली इसकी वैल्यू काउंट करनी होगी हमें। ये हमारा डबल काउंट होगा, यानी कि ten, ten, twenty, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty five, sixty five, seventy five and five eighty. तो इस मेंबर का स्कोर हो गया एटी। हर मेंबर इसी तरह से अपना गेम प्ले करेंगे फ्रेंड्स, और जिसके सबसे ज़्यादा स्कोर होंगे वो हमारे गेम का विनर होगा।